नमस्कार दोस्तों, study iq पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, एक बहुत ही पॉजिटिव डेवलपमेंट हुई है भारत के लिए। भारत का पहला skill development सेंटर जो है उसको अब लॉन्च कर दिया गया है, उसको अब इनॉग्रेट कर दिया गया है और ये skill development सेंटर एक बहुत ही विशेष पर्पस के लिए बनाया गया है। सो बेसिकली इस SDC में fire safety की training प्रोवाइड करवाई जाएगी, जिसके माध्यम से हम अपने भारत में कई सारे और फायर फाइटर्स को अच्छे तरीके से ग्रूम कर सकेंगे, अच्छे तरीके से ट्रेन कर सकेंगे। इस वीडियो में हम आपके साथ बात करेंगे कि एग्जैक्टली ये वाला जो SDC है ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के अधीन काम करेगा, एंड ऑल्सो बात करेंगे क्या-क्या सुविधाएँ हैं, क्या-क्या प्रोविजंस हैं जो कि इस SDC को एक state of the art SDC बनाती हैं। जाते-जाते अंत में आपके साथ मैं चर्चा ये भी करूंगा कि एग्जैक्टली भारत में fire safety की वजह से कितने ऐसे लोग हैं जो कि प्रॉब्लम में हैं, सालाना क्या नंबर्स हैं, क्या फिगर्स हैं जो ऐसे लोग हैं जो फायर की वजह से जिनकी डेथ्स हो रही हैं। इन सभी चीज़ों के बारे में आपके साथ बात करी जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पर भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। ऑल्सो study iq ऐप को यदि आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो इसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं from the Google Play Store. और ऐप पे आपकी UPSC परीक्षा को आसान करने के लिए हमने एक कोर्स लॉन्च किया है। ये कोर्स किसी भी Test Series से बेहतर है क्योंकि इसमें हमने UPSC के ही द्वारा पूछे गए पिछले 10 साल के जो पेपर्स हैं उनको डिस्कस किया है। सो, इस कोर्स को यदि आप परचेस करना चाहते हैं ऐप पे जा सकते हैं और इस कोर्स को परचेस करने के लिए आप स्पेशल कूपन कोड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं जो कि आपको ऐप पे ही प्रोवाइड करवाया जाएगा, जिसके माध्यम से आप कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी अवेलेबल करवा सकते हैं। राइट, सो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं और ये वाली डेट को भी ध्यान से देख लीजिए, 23 फरवरी की बात है, जस्ट अभी 10-15 दिन पहले की बात है, जब हमारे जो रक्षा मंत्री हैं श्री Rajnath Singh ji, उन्होंने डीआरडीओ का skill development centre for fire safety training इसको हाल ही में इनॉग्रेट किया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं defence minister Rajnath Singh has inaugurated the SDC for fire safety training of DRDO through virtual mode. ये कहाँ पे बेसिकली ओपन होने वाला है? ये ओपन होने वाला है पिखुआ इन उत्तर प्रदेश। जो आप यहाँ पे राइट साइड पे मैप को देख पा रहे हैं, ये बेसिकली उत्तर प्रदेश का एक जिला है जिसका नाम है हपूर, वेस्टर्न UP का जिला है हपूर, और हपूर में एक शहर है जिसका नाम है पिखुआ। तो बेसिकली ये वाला जो SDC for fire safety आने वाला है ये इस हपूर में पिखुआ नाम के शहर में अब खोला जा चुका है। नाउ ये वाली जो फैसिलिटी है किसके द्वारा बनाई गई है? देखिए ये फैसिलिटी डीआरडीओ की ही एक लेबोरेटरी है जिसका नाम है CFEES। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेबोरेटरी है। मैं इसको लेके कई सारे क्वेश्चंस भी देख चुका हूँ कई सारे एग्जामिनेशंस में।
सी एफ ई ई एस के बारे में पहले भी सवाल पूछा जा चुका है, इसीलिए मैं इसके बारे में आपको थोड़ी सी और जानकारी देना चाहता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले तो जो हमने आपको बताया है कि जो SDC हाल ही में बनाया गया है, जिसकी इनॉग्रेशन हुई है, ये बेसिकली फैसिलिटी क्रिएट करी गई है इस पर्टिकुलर दिल्ली बेस्ड DRDO लेबोरेटरी के बारे में। सी एफ ई ई एस की फुल फॉर्म क्या है? Centre for fire explosives and environment safety. ये वाला सेंटर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सेंटर है। इनफैक्ट आपको बताऊं तो जो सी एफ ई ई एस है, बेसिकली ऐसा मान लीजिए भारत में अकेला एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जो कि असल में fire safety, fire sciences, explosive safety, explosive sciences के बारे में बातचीत करता है, जो कि इसके बारे में इन डेप्थ जो है इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। ये वाली जो लेबोरेटरी है ये भी असल में DRDO की ही लेबोरेटरी है। 1992 में इसको एस्टैब्लिश किया गया था। दिल्ली का एक जगह है जिसका नाम है तिमरपुर, वहाँ पे ये लोकेटेड है। And the main function is the development of technologies and products in the area of explosives, fire and environmental safety. और ये जो है ये basically it is organised under the armaments directorate of DRDO, ठीक है। और इसके जो प्रेजेंट डायरेक्टर हैं वो भी राजीव नारंग हैं। ये वैसे ये चीज़ पूछी जानी UPSC में इसकी संभावना कम है, लेकिन I am sure किसी और किसी और एग्जाम में शायद इसके बारे में पूछा जा सकता है कि फ़िलहाल इसके डायरेक्टर कौन है। सो ये जो SDC है ये सी एफ ई ई एस के अंतर्गत ही काम करेगा। अब हम बात कर लेते हैं इस फैसिलिटी के बारे में, यानी कि ये आपको क्या-क्या फैसिलिटीज़ यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही हैं, क्या-क्या ऐसे प्रोविजंस हैं जिसकी वजह से ये वाली SDC काफ़ी ज़्यादा स्टैंड आउट करती है, काफ़ी ज़्यादा अलग मानी जा रही है। देखिए, सबसे पहले तो इसका जो मेन पर्पस होने वाला है, ये सबसे पहले तो जो ह्यूमन रिसोर्सेज हैं उनको ट्रेन करने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रूप निभाएगी। उसके बाद ये fire safety टेक्नोलॉजी और प्रोडक्ट्स वगैरह की भी जो आपको सर्विसेज प्रोवाइड करेगी, सो that हम प्रेशियस ह्यूमन लाइफ्स और जो वैल्यूएबल एसेट्स हैं उनको बचा सकें। जो फैसिलिटी है इसमें हम कई सारे लोगों को ट्रेन करवाएंगे। इसमें ऐसा नहीं है कि केवल इंडियन आर्मी के ही लोग ट्रेन होंगे, इसमें इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के लोग ट्रेन करवाए जाएंगे, इसमें जो DRDO के लोग हैं उनको ट्रेन करवाया जाएगा, जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ के लोग हैं उनको भी training दी जाएगी, इसके अलावा जो कोस्ट गार्ड हैं उनको भी training दी जाएगी, और जो डिफेंस अंडरटेकिंग्स हैं यानी कि जो भारत में काम करने वाली डिफेंस पी एस यूज़ हैं, फॉर एग्जाम्पल बात करते हैं कोई जैसे मान लीजिए भारत मिसाइल्स लिमिटेड वगैरह वगैरह, ठीक है, उसके बाद भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड है, बी ई एम एल है, या फिर बात करते हैं, अ, एम डी एल है, अ, गार्डन, गार्डन शिप रिसर्च जो है हमारा, अ, शिप बिल्डर्स होते हैं। तो बेसिकली जितनी भी डिफेंस अंडरटेकिंग्स है भारत में उनके भी लोगों को यहाँ पे training प्रोवाइड करवाई जा सकती है। ऑब्वियसली हर तरह के लोगों को training प्रोवाइड करनी इंपॉर्टेंट है, because जो फायर की प्रॉब्लम है ये कहीं पर भी आ सकती है, राइट। तो इसीलिए it is open to all kinds of people. जितने भी भारत में जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर जो भी चीज़ें आती हैं वहाँ पे हम उन लोगों को यहाँ पे training प्रोवाइड करवा सकते हैं।
इसके बाद बात करें इसमें जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करी गई है, it has been created by adopting state of the art technology and setting up simulation systems for the validation of fire at a realistic scale. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी कि ऐसा नहीं होगा कि आपको केवल training दे दी जाएगी लेकिन आपको ये नहीं पता होगा कि कल को मान लीजिए वाकई में कहीं पे आग लग जाती है तो काम कैसे करना होगा। उसके लिए इन्होंने, आप ऐसा मान लीजिए, एक सिमुलेशन सिस्टम बनाया हुआ है, यानी कि ऑलमोस्ट आपको रियल लाइफ लाइक सिचुएशन दिखाई जाएगी, वहाँ पे आग लगाई जाएगी, उसके बाद आपको वहाँ पे जाके बेसिकली लोगों को रेस्क्यू करना होगा, फिर उस आग को बुझाना होगा, सो that आपके जो रियल लाइफ के चैलेंजेस आते हैं वाकई में जब आग लगती है तो उसको आपको किस तरीके से मीट करना है और उसी तरीकों को मीट करने के लिए आपकी जो स्किल्स हैं उसको एनहांस करने के लिए यहाँ पे हर एक तरह की सर्विस प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो ये इस SDC को काफ़ी खास बनाता है। अभी थोड़ा सा और पेशेंस रखिए, मैं आपको और समझाऊंगा कि इसमें एग्जैक्टली फैसिलिटीज़ किस किस तरह की दी गई हैं। देखिए, सबसे पहले तो ये वाला मैंने आपको बताया स्टेट ऑफ द आर्ट है, तो स्टेट ऑफ द आर्ट है तो ऑब्वियसली भारत में इसमें जितने भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स आज की डेट में चल रहे हैं उन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फुलफिल करते हुए इस पर्टिकुलर SDC को कंस्ट्रक्ट करवाया गया है। इसके बाद इस SDC में the SDC has 4 bays with fire fighting and rescue appliances such as the hydraulic platform. ठीक है, तो ये हाइड्रोलिक प्लेटफॉर्म क्या होता है, आप अपने लेफ्ट साइड की इमेज को ध्यान से देखिए, ये ऊपर वाली ये वाली जो चीज़ है ना, ये बेसिकली हाइड्रोलिक प्लेटफॉर्म है। तो मान लीजिए कहीं पे फायर फाइटर्स को कोई ऊंची बिल्डिंग में फायर लगी है तो वहाँ तक पहुँचना है, तो इस पर्टिकुलर हाइड्रोलिक प्लेटफॉर्म के माध्यम से पहुँच सकते हैं। अब है क्या कि भारत में जो आज की डेट में जो भी चीज़ें, जो भी हमारे पास ये बसेस चल रही हैं, ठीक है, ये उतनी ज़्यादा एडवांस नहीं है, लेकिन इस पर्टिकुलर सेंटर में हमने इन चीज़ों को भी इंटीग्रेट करवाया है। साथ ही में एयर क्रैश फायर टेंडर, उसके बाद इमरजेंसी रेस्क्यू टेंडर, ये क्या होता है, आपने देखा होगा कई बार, अ, कि एक नीचे बहुत ही बड़ा जो है ओपन टेंट टाइप का एक एरिया बनाया जाता है जहाँ पे लोग आके गिर सकते हैं, तो वो एयर क्रैश फायर टेंडर इस तरीके से गोल ये वाला भी वहाँ पे प्रोवाइड करवाया गया है, ताकि मान लीजिए लोगों को किसी ऊंची हाइट से कूदना है और सेफली कूदना है तो वो कैसे कूद सकते हैं। उसके बाद इमरजेंसी रेस्क्यू टेंडर, इन सब चीज़ों की अवेलेबिलिटी भी यहाँ पर करवाई गई है। सो ये दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि इस पर्टिकुलर फैसिलिटी में ऑलरेडी इंक्लूड करवाई गई हैं। साथ ही में besides an important life saving personal protective equipment for the fire fighters, तो ये भी यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाएगी। हर एक फायर फाइटर को training देते समय जो उसके लिए पीपीई किट की आवश्यकता है वो भी उसको उसी टाइम पे प्रोवाइड करवाई जाएगी, सो that वो एक रियल लाइफ में किस तरीके से काम करना है उसकी तैयारी पहले से ही उसकी यहाँ पे skill development हो सके। इतना ही नहीं, इस पर्टिकुलर फैसिलिटी में अगर आप ध्यान से देखें, ऊंची बिल्डिंग्स में अगर फायर लगती है उस केस में फायर फाइटर्स को क्या प्रक्रिया फॉलो करनी है, क्या प्रोसेस फॉलो करना है, क्या चीज़ें फॉलो करनी है, उस चीज़ के लिए भी सिमुलेशन मॉडल्स तैयार किए गए हैं। देखिए, the centre has a fire drill tower. Fire drill tower ये चीज़ है जो आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं।
तो ये फायर ड्रिल टावर असल में पोर्टेबल होता है। मान लीजिए कोई बहुत ऊंची बिल्डिंग में आग लगी है तो उसमें कितनी तेज़ी से फायर फाइटर्स टॉप तक पहुंचते हैं, फिर वहाँ पे कितनी तेज़ी से वो उसको एक्सटिंग्विश करने की कोशिश करते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें इसके माध्यम से यहाँ पे सिमुलेट हो पाएंगी। इसके बाद इमरजेंसी एस्केप शूट, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं इमरजेंसी एस्केप शूट। तो होता क्या है बेसिकली, फायर फाइटर्स पहले इस चीज़ को इंस्टॉल करते हैं, फिर ऊपर पहुँचते हैं, फिर ऊपर पहुँच के इस इमरजेंसी एस्केप शूट को इंस्टॉल करते हैं, सो दैट उसके माध्यम से लोग नीचे उतर सकें और सेफली उतर सकें। और यहाँ पे नीचे लगाया जाता है आपका एक एयर क्रैश टेंडर। तो इस तरीके से प्रॉपर ये पूरा का पूरा प्रोसेस फॉलो किया जाता है। तो बेसिकली ये मैंने आपको कुछ एग्जांपल्स देके ये प्रूव करने की कोशिश की है कि ये वाला जो SDC भारत में अब बनाया जा रहा है ये कोई ऐसा वैसा SDC नहीं है। It is having the state of the art technologies और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के आधार पर इसको कंस्ट्रक्ट किया गया है। तो इसीलिए भारत के लिए बहुत ही उपलब्धि वाली बात है। जाने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि fire safety की इंपॉर्टेंस क्या है। देखिए, जब इसको इनॉग्रेशन हो रही थी तो ये वर्चुअल इनॉग्रेशन थी, उस टाइम पे हमारे जो रक्षा मंत्री है Rajnath Singh जी, उन्होंने कहा कि किसी भी फायर ट्रेजेडी में nation loses precious lives and valuable assets. To prevent such losses the training centre will go a long way in ensuring quality training to the personnel and preventing such mishaps. ठीक है, और साथ ही में इन्होंने कई सारे इंपॉर्टेंट नंबर्स को भी शेयर किया। इन्होंने यहाँ पे NCRB के द्वारा प्रोवाइड किए गए नंबर्स को शेयर किया कि every fifth death in the world due to fire occurs in India. यानी कि मान लीजिए दुनिया भर में आज, मान लीजिए आज के दिन 5 मौतें हुई हैं फायर की वजह से, इन 5 मौतों में से एक मौत जो है वो भारत के अंदर हो रही है। सो काफ़ी ख़राब बात है, काफ़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि भारत में इतनी मौतें हो रही हैं बिकॉज ऑफ फायर। यही नहीं, 2018-18 की बात करें, there were 13,000 fire incidents in the country और इतने ही लोगों की मृत्यु हुई थी, 13,000 से भी ज़्यादा फायर इंसिडेंट्स। और अगर आप एक साल 365 दिन की बात करें तो अंदाज़ा लगा लीजिए कि एक दिन के अंदर अंदर कितने फायर इंसिडेंट्स हो रहे हैं अगर हम एवरेज निकाल के देखें। हर रोज़ लगभग 35 लोग हैं जो कि फायर की वजह से मर रहे हैं। और केवल इसमें इतना ही नहीं, इसमें 2/3 लोग ऐसे हैं जो कि 18 से 40 की एज ग्रुप में फॉल करते हैं और half of them are women. So Bharat अपने कई सारे वैल्यूएबल ह्यूमन रिसोर्सेज को फायर को लूज आउट कर रहा है और इसी के चलते ये वाला जो SDC बनाया गया है, ये ऐसा मान लीजिए पहला कदम है भारत का जिसके चलते हम इन प्रॉपर वैल्यूएबल रिसोर्सेज को बचा सकेंगे और हमारी जो fire safety की जो उसको उसके साथ लड़ने की हमारी प्रक्रिया है उसको भी इम्प्रूव कर सकेंगे। इसीलिए, अ, Rajnath Singh जी ने इसको एक साइलेंट पैंडमिक का भी नाम दिया था। सो मैं समझता हूँ काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट है। हम यही उम्मीद करेंगे आगे जाके और ऐसे SDCs भारत में ओपन हो और जितना हो सके हम अपने ऑफिशियल्स को इसमें training दे सकें सो दैट हम अपने वैल्यूएबल ह्यूमन रिसोर्सेज को और अच्छे से सेव कर सकें। On that note I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay.